तो हे नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? जे है दोस्तों Mi 10T 5G mobile जो कि ओनली भाई मुझे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपये में पड़ा। हाँ जी गाइज, आपने एकदम सही सुना, कैसे जे मोबाइल मुझे ओनली ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपये में पड़ा। आज की इस वीडियो के अंदर भाई आपको बताऊंगा और साथ ही में भाई इसकी Unboxing करने वाले हैं। सबसे पहले बता दूं कि ये काफ़ी सस्ता स्मार्टफोन भाई मुझे पड़ गया, स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव और साथ ही में भाई वन फोर्टी हर्ट्ज रिफ्रेश वाली डिस्प्ले मिल गई यार, मतलब काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन हो जाता है इस फ़ोन का। और साथ ही में भाई ये फाइव जी मोबाइल है। सबसे पहले इसको दोस्तों सील को कर लेते हैं ब्रेक। सबसे पहले जहाँ पे मेरा एड्रेस है पीछे की तरफ, इसको भाई मैं आपके सामने काट देता हूँ, लाइव Unboxing करता हूँ भाई आपके सामने। तो जहाँ मेरा एड्रेस है, एड्रेस को भाई मैं ब्लर करके रखूँगा, उसके लिए भाई चाहता हूँ सॉरी। तो चलिए गाइस, इसको आपके सामने भाई मैं निकाल लेता हूँ। ये दोस्तों आपको दिख रहा होगा Mi 10T का बॉक्स। तो इसको गाइस आपके सामने मैं निकाल लेता हूँ इस फ़ोन को। तो गाइस चलिए मोबाइल निकाल लिया, इसको हम रखते हैं साइड में। चलिए इसकी सील को भाई आपके सामने कर देता हूँ मैं ब्रेक। तो चलिए गाइस बॉक्स को करते हैं ओपन। बॉक्स को ओपन करते ही भाई सबसे पहले हमें मिल जाता है जहाँ पर, चलिए इसको खोलते हैं, इसमें देखते हैं क्या है इसके अंदर। भाई I think यार एक केस होगा, तो इसको भाई निकाल लेते हैं। सिम ट्रे एजेक्टर पिन मिल जाती है और जहाँ पर भाई बिल मिल जाता है, बिल बाद में भाई दिखाऊंगा, वीडियो के साथ बने रहो। और साथ में भाई केस मिल जाता है। इसको चलिए सबसे पहले रखते हैं साइड में। जहाँ पे देखते हैं भाई क्या है, जहाँ पे देखो भाई मिल जाता है हमें फ़ोन। इसको निकाल लेता हूँ, ये अभी बॉक्स के अंदर है। फ़ोन को भी रखता हूँ साइड में, वो भी दिखाऊंगा। सबसे पहले बॉक्स की तरफ बढ़-, बढ़ते हैं भाई, बॉक्स में क्या है, बॉक्स के अंदर भाई देखते हैं क्या है। बॉक्स के अंदर भाई देखो जहाँ पे एक चार्ज मिल जाता है, तो एक भाई जहाँ पे टाइप सी केबल मिल जाती है और जहाँ पे guys three point five M M headphone jack मिल जाता है। पहले ओपन किया भाई मैं फ़ोन, सबसे पहले बता देता हूँ आपको, मैंने ओपन करके देखा। और जहाँ पे भाई चार्ज मिल जाता है, कितने आउटपुट का चार्ज है ये देख सकते हैं भाई, मैक्सिमम भाई थर्टी थ्री वोल्ट का जो चार्ज है, ठीक है। तो चार्ज को भाई अब देख रहे होंगे इसको। चलिए सबसे पहले भाई मैं बॉक्स को सबसे पहले कर लेता हूँ पैक, इसको रख देता हूँ साइड में। बढ़ते हैं गाइस फ़ोन की ओर। फ़ोन को रैपर से भाई निकाल लेता हूँ। वाओ यार सिल्वर कलर है, मतलब क्या ही शाइन कर रहा है यार, देखो आपके सामने सिल्वर कलर भाई मुझे मतलब मंगाया। पीछे की तरफ अगर भाई डिज़ाइन की बात करूँ तो डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगा यार, मतलब देखो पीछे की तरफ भाई कैमरा कट आउट मिल जाता है। इसमें ट्रिपल कैमरा यार, चार कैमरा नहीं है वैसे, शो ऑफ के लिए दिए। कैमरा का कट आउट मुझे काफ़ी अच्छा लगा और जे कलर भी भाई मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अगर लेफ्ट की तरफ बात करें तो जहाँ गाइज आपको मिल जाता है फिंगर सेंसर मिल जाता है, वॉल्यूम अप डाउन बटन मिल जाता है। और जो गाइज इसका साइड फ्रेम है वो भी मेटल का, काफ़ी अच्छी बात है। नीचे की तरफ भाई मैं दिखा देता हूँ, और इसके नीचे की तरफ भाई स्पीकर मिल जाता है और साथ में भाई टाइप सी पोर्ट मिल जाता है और साथ में सिम एडेप्टर ट्रे मिल जाता है, ठीक है। लेफ्ट की बात करें, लेफ्ट पूरा खाली है। ऊपर भी भाई देख सकते हैं एक छोटा सा स्पीकर आयर, आयर ब्लास्टर है। इसमें ये गंदी बात लगी कि three point five M M headphone jack नहीं है। तो चलिए फ़ोन को कर लेता हूँ भाई आपके सामने बूट।
तो फ़ोन को भाई मैंने कर लिया आपके सामने बूट। तो भाई फाइव जी लिखा आया, ये काफ़ी अच्छी बात है कि कैसे भाई मुझे ये सबसे पहले बता दूं, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने पहले बूट किया है, तो पहले ऑन करके भाई देखा था। अगर भाई इसकी मैं डिस्प्ले क्वालिटी की बात करूं तो डिस्प्ले क्वालिटी सेट करके दिखा देता हूं। इंप्रेस है भाई डिस्प्ले, डिस्प्ले क्वालिटी यार एमुलेट होती तो मज़ा आ जाता, बट इसके अंदर एमुलेट डिस्प्ले नहीं है, इसके अंदर आईपीएस डिस्प्ले मिल जाती है आपको। ये थोड़ा सा गंदी बात लगी। और वन फोर्टी हर्ट्ज रिफ्रेश वाली भाई डिस्प्ले। अगर भाई नीचे ऊपर बात करूँ बेजल्स की, बेजल्स भी यार ठीक ठाक मुझे मिले, कम ही बेजल्स है, ठीक है। ऊपर देखो भाई एक छोटी सी नोच मिल जाती है। अगर नीचे की बात करूँ, नीचे भी बेजल्स यार मिल जाते हैं, अगर थोड़े से कम होते तो और मज़ा आ जाता, बट कोई बात नहीं, ओवरऑल ठीक ठाक यार बेजल्स है, ठीक है। सबसे पहले भाई मैं सेटिंग में चल के दिखा देता हूँ। अबाउट फ़ोन में क्लिक करता हूँ, देखो भाई ये एल स्पेक्स पे क्लिक करता हूँ, देखो आपको भाई दिख रहा होगा एंड्रॉइड टेन है, अभी अपडेट वगैरह मैंने नहीं किया। सिक्स जी बी की इसमें भाई रैम है और स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव भाई इसके बॉक्स के पीछे के स्पेक्स तो यार एक बार पढ़ो भाई, Snapdragon eight sixty five, one forty hertz refresh वाली भाई डिस्प्ले और एट के वीडियो रिकॉर्डिंग, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी भाई, क्या ही कॉम्बिनेशन है यार। प्रोसेसर है ना इसका भाई, गेमिंग वगैरह मैं कर रहा हूँ काफ़ी टाइम से इस फ़ोन को भाई मैं यूज़ कर रहा हूँ दो तीन घंटे से। गेमिंग भाई क्या ही होती है, मैं क्या ही बताऊँ भाई, प्रोसेसर इसका यार काफ़ी तगड़ा है। सबसे पहले भाई कैमरा इसका दिखा देता हूँ, कैमरा वगैरह किस तरह का इसका। अगर कैमरे के भाई सैम्पल्स आपको दिखाऊँ तो भाई इसके कैमरे से सैंपल फीचर नॉर्मल से भाई फीचर मिल जाते हैं। मोर पे जाओगे इस तरह के भाई फीचर मिल जाते हैं, वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। देखो भाई मैंने सैंपल्स लिए इसके कैमरा से। फर्स्ट ऑफ ऑल भाई बता दूं कैमरा क्वालिटी इंप्रेसिव लगी इस फ़ोन की, मुझे काफ़ी अच्छी लगी। देखो भाई अगर डिटेल की बात करें तो काफ़ी ओवरऑल ठीक है। फ्रंट कैमरा की बात करूं, फ्रंट कैमरा की ओवरऑल भाई मुझे ठीक लगा। अगर वीडियो की बात करूं तो इसके अंदर भाई ये काफ़ी अच्छी बात है कि इसमें अब बोके वीडियो का ऑप्शन आपको मिल जाता। बोके में मतलब अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग करोगे पीछे का ऑब्जेक्ट भाई ब्लर हो जाएगा, जो कि मैंने यार रिकॉर्ड की है, आपको दिखा देता हूँ। देखो जैसे ये वीडियो है ना, वीडियो का भाई बैकग्राउंड देखो, स्क्रीन पर वीडियो शो कर दूंगा, वीडियो का जो बैकग्राउंड पूरा ब्लर हो जाता है भाई। इस तरह इसके कैमरे के अंदर भाई मुझे ये काफ़ी अच्छी बात लगी। अगर गाइस इस फोन के एंटूटू बेंचमार्क स्कोर की बात करूं तो गाइस इस फोन के अगर मैं एंटूटू बेंचमार्क स्कोर की बात करूं, एंटूटू बेंचमार्क स्कोर भी काफ़ी भाई इंप्रेसिव निकल के आया था इसका फाइव लाख सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है। बार बार अलग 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 भाई निकलता रहता, जो कि एंटूटू बेंचमार्क स्कोर काफ़ी इंप्रेसिव लगा। पबजी में भी भाई नाइन्टी एफ पी एस का ऑप्शन आपको इसमें इसके अंदर मिल जाता है, यानी कि गेमिंग फ़ोन है भाई, गेमिंग के लिए लेना चाहते हैं तो बेस्ट फ़ोन है, कैमरे के लिए भी अच्छा लगा। बट इसके अंदर भाई मैं एक आपको बात बता देता हूँ, अगर स्पीकर क्वालिटी की बात करूँ तो भाई इसके अंदर एक थोड़ा सा मुझे यार प्रॉब्लम लगी, अगर आप स्पीकर को फुल कर लेते हो भाई, क्या है कि जो इसका बैक है ना पूरा वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाता है। देखो भाई मैं आपको दिखा देता हूँ, भाई देखो इसका बैग है ना, मतलब फील होगा आपको अगर हाथ लगा के भाई देखोगे पूरा भाई वाइब्रेट करना शुरू कर देता। ये थोड़ी सी गंदी बात लगी, एडजस्ट करना चाहिए था यार एमआई को, बट चलो कोई बात नहीं, शिकायत नहीं कर सकते। तो अब फाइनली बात आती है कि कैसे ये फ़ोन मुझे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपये में पड़ा। फ्लिपकार्ट में भाई एक्सचेंज ऑफर चल रहा था, उसमें जो मैंने फ़ोन एक्सचेंज किया, मेरे पास गाइस फ़ोन था रेडमी नोट एट प्रो, उसको भाई मैंने आठ नौ हज़ार में वो एक्सचेंज हो गया। जो भाई फाइनल प्राइस मुझे फ़ोन का फ़ोन का पड़ा ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपये पड़ा फ्लिपकार्ट से। तो ये था रिव्यू। आने वाले टाइम पे इस पे पबजी भी टेस्ट करूंगा, कैमरा भी अलग से भाई टेस्ट करूंगा, बैटरी टेस्ट करूंगा। इस फोन की भाई क्या वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट करके बता देना। काफी टाइम से दोस्तों इसको मैं टेस्ट कर रहा हूं और आज की इस वीडियो के अंदर भाई इसके बारे में आपको बताऊंगा। मैं जरूर उम्मीद करूंगा आपको वीडियो अच्छी लगती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो मेक श्योर अपनी तरफ से एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन कॉल पे क्लिक कर लेना। इस मोबाइल की कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट करके बता दिया करो यार। कमेंट बहुत कम करते हो आप, पता नहीं क्या इतना यार मतलब पैसा वेस्ट हो जाता है मेरा मोबाइल बाई करने में और बाद में इतना घाटा लगता है। और लाइक कर दिया करो यार प्लीज़ वीडियो में, लाइक करने से यार मोटिवेट थोड़ा सा हमें मतलब मोटिवेट होता हूँ, ठीक है। और जाते जाते भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज के लिए इतना ही, thanks for watching.